बाद स्वागत है आपका। बढ़ते हैं आगे। फिलहाल विधानसभा चुनाव में समय है, लेकिन सभी दलों के नेता जनता के बीच पहुंच रहे हैं। मुद्दे अलग अलग हैं, लेकिन यात्रा की तारीख तय है। खास बात यह कि 16 अक्टूबर को विपक्षी पार्टियों का अभियान शुरू हो रहा है, जिसे सियासत का बड़ा बुधवार माना जा रहा है। देखिए Report.
विधानसभा चुनाव से पहले बिहार में वोटरों को गोलबंद करने की तैयारी शुरू हो चुकी है और नेता यात्रा पर निकलने वाले हैं। 16 अक्टूबर से Tejashwi यादव दूसरे चरण की यात्रा पर निकलने वाले हैं। इस दौरान 11 दिनों में 12 जिलों का दौरा करेंगे। यात्रा 16 से 26 अक्टूबर तक चलेगी। शुरुआत बांका जिले से होगी और इसका समापन होगा गया में। इस दौरान Tejashwi जमुई, मुंगेर, खगड़िया, बेगूसराय, लखीसराय, शेखपुरा, नवादा, नालंदा, जहानाबाद, अरवल और गया जाएंगे और कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगे।
Tejashwi यादव जी तो कार्यकर्ताओं के साथ संवाद है कार्यक्रम, ये यात्रा नहीं है। हर जगह जा रहे हैं, हर क्षेत्र का कार्यकर्ताओं से मिलकर फीडबैक ले रहे हैं कि क्या समस्या है इसको लेकर के। अब बाकी लोग का यात्रा का मकसद सियासत का है, राजनीति का है, तो वो कौन क्या निकाल रहे हैं इससे मतलब नहीं है। Tejashwi यादव जी का जो मॉडल है रोजगार का, पढ़ाई लिखाई, दवाई, कमाई, सिंचाई का, ये मॉडल जनता को पसंद है। बाकी लोग निकाल रहे हैं अपना अपना सियासत करने के लिए।
आईएनडीआईए गठबंधन में शामिल एक और पार्टी भाकपा माले भी 16 अक्टूबर से यात्रा शुरू कर रही है, जिसे नाम दिया गया है बदलो बिहार न्याय यात्रा। 25 अक्टूबर तक चलने वाली यात्रा की शुरुआत नवादा के कृष्णा नगर से होगी, जहां पिछले दिनों महादलितों के घरों में आग लगा दी गई थी। इसके बाद गया, अरवल, जहानाबाद होते हुए पटना में यात्रा का समापन होगा। इसके बाद 27 अक्टूबर को बदलो बिहार न्याय सम्मेलन होगा। मुद्दे क्या होंगे वो एमएलसी शशि यादव ने बताया।
देखेंगे कि बाढ़ से लोग पूरा तबाह हो, हो रहे हैं। हम लोग गए थे, दीपांकर जी की टीम गई हुई थी, कहीं कोई सरकार का जहां मेन मतलब बाढ़ से प्रभावित लोग हैं वहां पर कोई, अ, उस समय तक कोई सामुदायिक किचन नहीं चल रहा था। तो ये जो स्थिति है, स्कीम वर्कर जिसकी की मतलब कह लीजिए कि बिहार में दसियों मतलब, अ, करीब 25-30 लाख के लगभग स्कीम वर्कर हैं, इनकी आशा है, आंगनबाड़ी है, जीविका है, आज जीविका हड़ताल में है, सरकार उनकी बात नहीं सुन रही है, आशा की समझौता लागू नहीं करी, आंगनबाड़ी की बात नहीं सुन रही।
मतलब आप किसी भी सरकारी कर्मचारी में अगर आप देख लीजिए, उनकी बात नहीं सुन रही है।
16 अक्टूबर को कांग्रेस का भी बड़ा अभियान है। प्रीपेड स्मार्ट मीटर के खिलाफ अभियान चला रही कांग्रेस इन दिनों पार्टी जिला स्तर पर प्रोटेस्ट मार्च निकालेगी और बिजली विभाग की ऑफिस के बाहर प्रदर्शन करेगी। यानी कांग्रेस की तैयारी स्मार्ट मीटर से पार्टी को रिचार्ज करने की है।
मकसद है स्मार्ट मीटर से जो खामियाँ उजागर हुई है, जनता को असंतोष है, तो स्वाभाविक है जनता के साथ रहना ही सियासी दल का फर्ज बनता है। खास करके विपक्षी दल को पर ही ज़्यादा भरोसा रहता है आम जनता को कि हमारी आवाज़ को विपक्षी दल ही बुलंद करेंगे। और इसी सिलसिले में हम लोग 16 तारीख को सभी गठबंधन के साथी एकजुट होकर के प्रदर्शन करेंगे।
सत्ता पक्ष भी यात्रा में पीछे नहीं है। केंद्रीय मंत्री Giriraj सिंह 18 अक्टूबर से यात्रा पर निकलने वाले हैं, तो जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव मनीष वर्मा जनता से संवाद के लिए पूरे बिहार की यात्रा पर हैं। नेताओं की नजर कहां है ये छुपा हुआ नहीं है, लेकिन एनडीए के नेता विपक्ष को मुद्दा विहीन बता रहे हैं, तो सत्ताधारी दल के नेताओं की यात्रा का मकसद कुछ और बता रहे हैं।
विपक्ष बिखरा हुआ है, तभी तो अलग अलग अपना कार्यक्रम कर रहे हैं, तो विपक्ष बिखरा है। दूसरा, विपक्ष मुद्दा विहीन है, मुद्दे नहीं है उनके पास। बहुत सामयिक है कि जब चुनाव आएगा तो उनको अपनी राजनीतिक दुकान चलाने के लिए कुछ तो गतिविधियां करनी पड़ेंगी।
रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने का सवाल हो, नौकरियों का सवाल हो, एक बहुआयामी विकास बिहार ने पिछले 19 वर्षों में देखा है। अब ऐसे में जनता की नब्ज पर अगर आपकी पकड़ नहीं है, तभी आपको ऐसे कार्यक्रमों की आवश्यकता पड़ेगी। हम जाते हैं सरकार की जो उपलब्धियां हैं, सरकार की योजनाओं पर जनता की राय क्या है, कैसे इसे और बेहतर बनाया जाए, इसका फीडबैक लेने के लिए। कि जनता के बीच किसी भी राजनीतिक दल की दाल नहीं गलने जा रही है।
जनता से रूबरू होने और उनका मूड जानने के लिए नेता यात्रा पर निकलते रहते हैं, लेकिन एक साथ कई पार्टियों के नेता यात्रा पर हों ऐसा कम ही होता है। देखना होगा इन यात्राओं से किसे समर्थन मिलता है और चुनाव पर इसका क्या असर पड़ता है। आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।